Hello everyone, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं punctuation marks. Punctuation marks language की एक बैकबोन की तरह होते हैं। इनके बगैर लैंग्वेज की सेंस को समझना पॉसिबल नहीं होता, इसलिए हम लैंग्वेज के अंदर Punctuation Marks को यूज़ करते हैं तब ताकि हम लैंग्वेज की सेंस को समझ सकें। आज हम इन Punctuation Marks को वन बाय वन समझने की कोशिश करेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं हम। हमारा फर्स्ट Punctuation Mark है Full stop. Punctuation Marks के अंदर सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला मार्क Full stop है, जिसे हम अमेरिकन इंग्लिश में पीरियड कहते हैं। Full stop को हम तब यूज़ करते हैं जब इंफॉर्मेशन कम्प्लीटली कन्वे हो चुकी होती है, स्टेटमेंट कंप्लीट होती है, उसके बाद कोई इंफॉर्मेशन नहीं रह गई होती, तब हम Full stop को यूज़ करते हैं। ये वर्ड खुद ही अपने बारे में बता रहा है कि इसके यहाँ पर हम कम्प्लीटली स्टॉप हो जाते हैं, मुकम्मल तौर पर रुक जाते हैं। The full stop is primarily used to end the sentence. किसी भी फ़िक्रे को ख़त्म करने के लिए, एंड करने के लिए हम Full stop को या पीरियड को यूज़ करते हैं। For example, the wedding will take place next Friday. तो यहाँ पर हमने Full stop यूज़ किया क्योंकि ये स्टेटमेंट कंप्लीट थी, ये फ़िक्रा कंप्लीट है, इसके बाद कोई इन्फॉर्मेशन नहीं रह गई। इसके अलावा Full stop को हम यूज़ करते हैं इनिशियल्स के बाद, जैसे U S A, United States of America. यहाँ पे हमने दरमियान में फुल स्टॉप्स को यूज़ किया, तो ये इनिशियल्स के बाद Full stop को हम यूज़ करते हैं। उसके अलावा एब्रीविएशंस के अंदर, फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख रहे हैं एम आर, तो ये एब्रीविएशन है मिस्टर का, तो इसके बाद हमने Full stop को यूज़ किया। या फिर टाइटल्स के अंदर हम Full stop को यूज़ करते हैं, जैसे मिस्टर रिचर्ड्स, तो यहाँ पर हमने Full stop को यूज़ किया, या एक्रोनिम्स के अंदर। समझ आ रही है? Full stop को इनिशियल्स में, एब्रीविएशंस में, टाइटल्स में, एक्रोनिम्स में हम यूज़ करते हैं, other than statement, complete statement के अलावा। एग्जाम्पल्स में मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से इनिशियल्स के अंदर, टाइटल्स के अंदर, एब्रीविएशंस के अंदर हम Full stop को यूज़ करते हैं। ये बहुत सिंपल है, ये Punctuation Mark सबसे सिंपल Punctuation Mark है जिसे हम यूजुअली लैंग्वेज के अंदर यूज़ करते हैं। Full stop के बाद हमारा नेक्स्ट Punctuation Mark है comma, जिसे हम उर्दू में वक्फ़ा भी कहते हैं।
comma को हम यूज़ करते हैं मेनली डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट क्लॉज को आपस में मिलाने के लिए। डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट क्लॉज क्या है, ये मेरी एक अलग से वीडियो है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वो देख सकते हैं। तो comma को हम मेनली डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट क्लॉज को आपस में मिलाने के लिए यूज़ करते हैं, या फिर comma को हम वर्ड्स को या वर्ड ग्रुप्स को आपस में मिलाने के लिए यूज़ करते हैं, जिसमें तीन या तीन से ज़्यादा आइटम्स यूज़ हो रहे हों। For example, my estate goes to my husband, his mother, sister and nephew. तो हमने इनके दरमियान comma को यूज़ किया। समझ आ रही है, वर्ड्स को या वर्ड ग्रुप्स को आपस में मिलाने के लिए। उसके अलावा हम comma को यूज़ करते हैं उन वर्ड्स के दरमियान जो किसी सेंटेंस को इंट्रोड्यूस करवा रहे हों। For example, well, yes, no, why, hello, hey, इस तरह के वर्ड्स के दरमियान के बाद में हम comma को यूज़ करते हैं जो किसी सेंटेंस को इंट्रोड्यूस करवा रहे हों। For example, well, Suhaib has been promoted at work, तो यहाँ पर हमने comma को यूज़ किया। या फिर to set of expression that interrupt the sentences, ऐसे एक्सप्रेशन जो किसी सेंटेंस के दरमियान में आ रहे हों। For example, after all, by the way, on the other hand, however, इस तरह के वर्ड्स जो सेंटेंसेस के दरमियान में आ रहे हों। I am by the way very nervous, तो हमने इसके दरमियान comma को यूज़ किया। समझ आ रही है? डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट क्लॉज को आपस में मिलाने के लिए comma को यूज़ होता है, या फिर वर्ड्स को या वर्ड ग्रुप्स को आपस में मिलाने के लिए यूज़ होता है, या फिर ऐसे सेंटेंसेस के अंदर या ऐसे वर्ड्स को मिलाने के लिए जो सेंटेंस को इंट्रोड्यूस करवा रहे हों, या फिर एक्सप्रेशंस जो सेंटेंसेस के अंदर यूज़ होते हैं उनके बाद या पहले हम comma को यूज़ करते हैं। समझ आ रही है? comma के बाद हमारे पास है Semicolon. हम मोस्टली comma और Semicolon को साइड बाय साइड यूज़ कर लेते हैं, हमें समझ नहीं आती कि हमें comma का यूज़ करना है या Semicolon का यूज़ करना है। comma को हम उर्दू में कहते हैं वक्फ़ा, जबकि Semicolon का उर्दू मीनिंग है ठहराव। Semicolon को हम comma की तरह ही एक ऑडिबल पॉज के लिए, ठहराव के लिए यूज़ करते हैं and it is primarily use to link correlating sentences together. हम इन दोनों का डिफरेंस भी देखेंगे कि किस तरह comma और Semicolon में डिफरेंस क्या है। लेकिन दो सेंटेंसेस को आपस में, या हम ये कह लेंगे इंडिपेंडेंट, दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को आपस में मिलाने के लिए Semicolon को हम यूज़ करते हैं। comma को हमने डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट क्लॉज को मिलाने के लिए यूज़ किया था, जबकि Semicolon को हम दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को मिलाने के लिए यूज़ करते हैं या दो कोरिलेटिंग सेंटेंसेस को मिलाने के लिए यूज़ करते हैं। For example, the cow is brown, it is also old.
दोनों सेंटेंसेस के अंदर इंफॉर्मेशन कंप्लीट है, तो इसको मिलाने के लिए हमने Semicolon का यूज़ कर लिया। उसके बाद semicolons are used with conjunctive adverbs. Conjunctive adverbs के साथ Semicolon को यूज़ करते हैं। कंजंक्टिव एडवर्ब्स आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही हैं, इनके साथ हम Semicolon को यूज़ करते हैं। For example, I needed to go for a walk and get some fresh air. Also I needed to buy milk. तो हमने इससे पहले Semicolon को यूज़ किया जब कंजंक्टिव एडवर्ब यूज़ हो रही थी फ़िक्रे के अंदर। समझ आ रही है, हम कंजंक्टिव एडवर्ब से पहले Semicolon को यूज़ कर सकते हैं जब हम दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को आपस में मिला रहे हों। comma और Semicolon को हम साइड बाय साइड देख लेते हैं ताकि हमें अच्छे से समझ आ जाए कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है। पहला डिफरेंस तो हमने ये देख लिया था कि comma डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट क्लॉज को मिलाने के लिए यूज़ होता है और Semicolon दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को आपस में मिलाने के लिए यूज़ होता है। लेकिन मेनली जो हम गलतियां करते हैं इन दोनों को यूज़ करने में वो कहाँ पर है। फर्स्ट वन, comma को हम यूज़ करते हैं दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को मिलाने के लिए जब इंडिपेंडेंट क्लॉज के साथ कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन यूज़ हो रही हो। नहीं समझ आ रही? इन कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस में से कोई एक यूज़ हो रहा होगा इंडिपेंडेंट क्लॉज के अंदर, तब हम comma को यूज़ करेंगे। अदरवाइज़ ये डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट क्लॉज को आपस में मिलाने के लिए यूज़ होता है। For example, I am going home and I intend to stay here. तो यहाँ पर हमने कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन को यूज़ किया है, तब हम दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को आपस में मिला रहे हैं। जबकि Semicolon को जब हम इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को मिलाते हैं तो हमें उसके लिए कोई कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन या कनेक्टिंग वर्ड्स की ज़रूरत नहीं है। नहीं समझ आई? Semicolon में हमें किसी कनेक्टिंग वर्ड की ज़रूरत नहीं है, हम दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को एज सच ही आपस में मिला देंगे इसके अंदर, जबकि comma में हमें ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद जब comma को हम यूज़ करते हैं after conjunctive adverbs, conjunctive adverbs के बाद में हम comma को यूज़ करते हैं। For example, I am going home, moreover, इसके बाद हमने comma को यूज़ किया है, जबकि Semicolon को हम कंजंक्टिव एडवर्ब से पहले यूज़ करते हैं।
जब हम दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को आपस में मिला रहे होते हैं तो हम कंजंक्टिव एडवर्ब से पहले Semicolon को यूज़ करेंगे और comma को बाद में यूज़ करेंगे। समझ आ रही? ये मिस्टेक्स हैं जो हम यूजुअली कर देते हैं लैंग्वेज के अंदर, सेंटेंसेस के अंदर, जब हम comma और Semicolon को यूज़ कर रहे होते हैं। comma के अंदर हम पहली मिस्टेक करते हैं कि हम जहाँ पर कनेक्टिंग वर्ड्स नहीं हैं हम वहाँ पर कई दफ़ा comma का यूज़ कर देते हैं, जबकि ऐसा नहीं है, हम वहाँ पर Semicolon यूज़ करेंगे। और कई दफ़ा हम कोऑर्डिनेटिंग सॉरी कंजंक्टिव एडवर्ब्स के बाद Semicolon को यूज़ कर देते हैं, ऐसा नहीं करेंगे, हम उससे पहले Semicolon को यूज़ करेंगे और बाद में comma का यूज़ करेंगे। समझ आ रही है? तो ये मेन डिफरेंसेस हैं जो हम comma और Semicolon में रखते हैं। नेक्स्ट Punctuation Marks हमारे पास है Colon. इसको हम, इसका मतलब है एज फॉलोज, इसे हम एरो कह सकते हैं, मतलब Colon को यूज़ करते हैं नेक्स्ट इंफॉर्मेशन के बारे में बताने के लिए। ये एक एरो के निशान की तरह होता है जो बता रहा होता है कि नेक्स्ट इंफॉर्मेशन ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एज, इसका मतलब हम कह लेते हैं एज फॉलोज या फिर इंफॉर्मेशन विच इज़ और which are. समझ आ रही है कि ये एक एरो की तरह होता है जो नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पे जोर दे रहा होता है कि मेरे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन बहुत इम्पोर्टेंट है। समझ आ रही है? Colon is use to give emphasis और प्रेजेंट डायलॉग और इंट्रोड्यूस लिस्ट और text. For example, she had one love. यहाँ पर हमने Colon यूज़ किया क्योंकि नेक्स्ट इंफॉर्मेशन बहुत इम्पोर्टेंट है, एम्फसाइज कर रहा है, जोर दे रहा है ये इस पे वेस्टर्न मिशिगन यूनिवर्सिटी पे, तो यहाँ पर हमने Colon का यूज़ किया। उसके बाद यहाँ पर है डायलॉग हमारे पास, reporter what is the western edge, तो यहाँ पर हमने डायलॉग के दरमियान Colon को यूज़ किया। या फिर we have two options here, यहाँ पर हमने Colon को यूज़ किया, स्टे एंड फाइट और run like the wind. Mainly हम कह लेते हैं कि Colon एक एरो की तरह है जो बता रहा होता है कि नेक्स्ट इंफॉर्मेशन ज़रूरी है। समझ आ रही है, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा Punctuation Marks है Question Mark. सबसे इजी Punctuation Marks यूज़ करने में है Question Mark, क्योंकि हमें पता होता है जब भी कोई सवाल पूछा जा रहा होता है तो हम इस Punctuation Marks का इस्तेमाल करते हैं। The main purpose of a question mark is to indicate that a sentence is a question. कि एक सवालिया जुमला है ये। सवाल पूछने के लिए हम इस Punctuation Marks का यूज़ करते हैं। For example, are there any letters for me this morning? तो ये एक सवाल है, तो उसके लिए हमने Question Mark का यूज़ किया। When did you finish writing that report? Question mark का यूज़ किया।
तो ये सिम, सबसे सिंपल Punctuation Marks है, जिसमें हमें पता होता है कि कोई सवाल पूछने के लिए हम इस Punctuation Marks का इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट Punctuation Marks है हमारा Exclamation Mark. Exclamation Mark को हम तब यूज़ करते हैं जब हम कोई एक्साइटेड अटरेंस बोल रहे हों, कोई एक्साइटेड वर्ड्स बोल रहे हों, कोई पुरजोश मुजाहिरा कर रहे हों, तब हम इस Exclamation Mark का यूज़ करते हैं। The exclamation mark referred to as the exclamation point in American English is usually used after an interjection or exclamation to indicate strong feelings or some emphasis. जब हम स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स को के बारे में बता रहे हों या फिर किसी चीज़ पे ज़ोर दे रहे हों, किसी ऐसी बात को हम कर रहे हों जिसमें जोश नज़र आ रहा हो, पुरजोश बात में हम Exclamation Mark यूज़ करते हैं। For example, what a lovely view you have here. समझ आ रही है, हम इस व्यू पे जोर दे रहे हैं तो हमने Exclamation Mark का यूज़ किया। That is fantastic Johnny, don't touch that. तो पुरजोश चीज़ों के लिए, पुरजोश वर्ड्स के लिए हम Exclamation Mark का यूज़ करते हैं, जहां हम अपनी स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स दिखा रहे हों या किसी चीज़ पर जोर दे रहे हों। समझ आ रही है? सिंपली Exclamation Mark को हम किसी ऐसी अटरेंस के लिए यूज़ करते हैं जो एक्साइटेड हो। समझ आ रही है? एक्साइटमेंट में बोले जाने वाले वर्ड्स के बाद हम Exclamation Mark का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है Quotation Marks. इसको हम हवाला देने के लिए यूज़ करते हैं। Quotation Marks को हम सेंटेंसेस के अंदर किसी चीज़ का हवाला देने के लिए यूज़ करते हैं। The primary function of quotation marks is to set off and represent exact language. Exact language का जब हम यूज़ करते हैं तब हम Quotation Marks लगाते हैं। समझ आ रही है? I hope you will be here, he said. तो उसकी इंफॉर्मेशन, उसकी लैंग्वेज को एग्जैक्टली हमने उन्हीं वर्ड्स में कन्वे किया तो हमने Quotation Marks को यूज़ किया। हवाला देने के लिए एग्जैक्ट लैंग्वेज को यूज़ करते हैं जब, तो हम Quotation Marks को यूज़ करते हैं। अब सिंगल Quotation Mark को हम यूज़ करते हैं डबल के अंदर। जब हम ऑलरेडी डबल Quotation Marks लगा चुके हैं और फिर उसके अंदर भी हमने कोई और हवाला देना है तो हम सिंगल Quotation Mark को यूज़ करेंगे। For example, my father began by saying I refuse to listen. तो यहाँ पर हमने क्या किया, सिंगल Quotation Marks को यूज़ किया, डबल के अंदर हमने एक हवाला के साथ दूसरा हवाला भी दिया, तो हमने क्या किया, सिंगल Quotation Marks को यूज़ किया। समझ आ रही है? मेनली Quotation Marks को हम कब यूज़ करते हैं? जब हम एग्जैक्ट लैंग्वेज यूज़ कर रहे हों। एग्जैक्ट लैंग्वेज यूज़ करते हुए हम Quotation Marks का यूज़ करते हैं। किसी चीज़ का हवाला दे रहे होते हैं, किसी की बात को उसके एग्जैक्ट वर्ड्स में कन्वे कर रहे होते हैं, तो हम Quotation Marks को यूज़ करते हैं। हमारा नेक्स्ट Punctuation Mark है Parentheses with S E S. Parenthesis में हम एस आई एस तब यूज़ करते हैं जब ये सिंगल होता है। जब हम डबल के बारे में बात कर रहे होते हैं तो हम एस ई एस वाला Parentheses यूज़ करते हैं। तो ये Punctuation Mark तब यूज़ होता है जब हम सेंटेंस के अंदर कोई ऐसी बात ऐड कर दें जो मेन सब्जेक्ट से हट कर हो, मेन बात से हट कर हो। Parentheses are used to enclose incidental और सप्लीमेंटल इंफॉर्मेशन और कमेंट्स। ऐसे कमेंट्स ऐड कर दें हम जिसके सेंटेंस में कोई ख़ास ज़रूरत ना हो। समझ आ रही है? For example, the only one who didn't attend was Mister Jensen, her father. तो यहाँ पर इस इंफॉर्मेशन की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन हमने इसे ऐड कर दिया Parentheses के अंदर। सप्लीमेंटल इंफॉर्मेशन है ये, सब्जेक्ट से हट कर। समझ आ रही है? तो ऐसी इंफॉर्मेशन को ऐड करने के लिए हम ये दो मार्क यूज़ करते हैं, Parentheses Marks. समझ आ रही है? हमारा लास्ट Punctuation Mark है Apostrophe विद सिंगल, ये comma, इसे हम कहते हैं Apostrophe. Apostrophe को हम कब यूज़ करते हैं? इसके तीन यूजेस होते हैं। पहला, जब हम किसी चीज़ की पोजेशन, मलकियत ज़ाहिर कर रहे हो नाउन की, तो हम Apostrophe को यूज़ करते हैं। उसके अलावा to show the omission of letters, कि किसी लेटर की एब्सेंस को बताने के लिए हम Apostrophe को यूज़ करते हैं। या फिर to indicate plurals of letters, numbers and symbols, या प्लूरल्स बताने के लिए हम Apostrophe को यूज़ करते हैं। For example, Todd and Ann's apartment, तो यहाँ हमने Apostrophe एस यूज़ किया मलकियत बताने के लिए। देन डोंट, तो यहाँ पर हमने कुछ लेटर्स को ओमिट करने के लिए, एब्सेंट करने के लिए Apostrophe को यूज़ किया। Then there are six fives in my S S N, तो यहाँ पर फाइव का प्लूरल बताने के लिए हमने Apostrophe को यूज़ किया। समझ आ रही है? मेनली इसके थ्री यूजेस है, मलकियत बताने के लिए, एब्सेंस ऑफ लेटर्स बताने के लिए, या फिर प्लूरल बताने के लिए। समझ आ रही है? तो आई होप आपको समझ आई होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।